नमस्कार साथियों, वेदांत एकेडमी में आपका स्वागत है। हम लोग फॉरेस्ट्री के टॉपिक्स डिस्कस कर रहे हैं। उसमें सेकेंड यूनिट में वन उपयोजन आज हम पढ़ने वाले हैं। वन उपयोजन में Wood Seasoning, काष्ठ का संशोषण। अब काष्ठ का संशोषण क्या हर काष्ठ का, हर लकड़ी का, हर टिम्बर का संशोषण सीजनिंग किया जाएगा वैसा नहीं होता। तो इसे क्लासीफाई किया गया है कि किस सी-, अ, किस वुड को सीजनिंग के, सीजनिंग में ले जाया जाएगा। तो यहाँ देखते हैं हम वुड को क्लासीफाई किया है, तीन पार्ट में इसे देखा जाता है। नॉन रिफ्रैक्टरी वुड मतलब जिसे बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं होगी, सीजनिंग की ज़रूरत नहीं होगी, ड्राइंग वगैरह की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम इनमें नहीं जाती क्योंकि ये खुद ड्राइंग एटमॉस्फेयर में होती हैं, हाई एल्टीट्यूड पर होती है। नॉन रिफ्रैक्टरी के एग्जाम्पल्स में अगर देखा जाए, ये लाइट वेट लकड़ियाँ होती हैं, इनमें ड्राइनेस पहले से होती है, इनमें जो वाटर कंटेंट है वो बहुत कम होता है पहले से वहाँ के क्लाइमेट की वजह से। जैसे फर, देवदार, स्प्रूस, चीड़, सलाई वगैरह, ये हाई एल्टीट्यूड पर पाए जाने के कारण इनमें पानी बहुत कम पाया जाता है, इसलिए इन्हें सीजनिंग की ज़रूरत बहुत ज़्यादा नहीं होती है। फिर आते हैं मॉडरेट रिफ्रैक्टरी वुड्स। इनमें क्या आएगा, मध्यम में क्या आएगा, मध्यम में आ जाएंगे बबूल, नीम, शीशम, टीक, अर्जुन, जो एक उष्णकटिबंधीय जलवायु में पाए जाते हैं, जो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, उन सभी में ये पौधे बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। फिर हम बात करते हैं और इन्हें जो सीजनिंग की ज़रूरत है, इन्हें बिल्कुल नहीं, इन्हें कम सीजनिंग की ज़रूरत होती है। और कम सीजनिंग का मतलब है कि यहाँ इन्हें बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं होगी, इन्हें खुद के भरोसे छोड़ दिया जाएगा। तो जो सीजनिंग की प्रोसेस है, जो ड्राइनेस की प्रोसेस है, वो अपने आप एग्जीक्यूट इनमें हो जाती है। तो इनमें जो सबसे अच्छा मेथड है, अगर हमसे क्वेश्चन पूछा जाता है जो मॉडरेटरी रिफ्रैक्टरी वुड्स है उनके लिए सबसे अच्छा मेथड कौन सा होगा, तो हमारा आंसर होगा एयर सीजनिंग, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं। फिर उसके बाद highly refractory woods, highly refractory woods को सीजनिंग की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अगर इनको सीजनिंग नहीं किया गया और उसके पहले अगर यूज़ कर लिया तो बहुत सारे डिफेक्ट्स और इंसेक्ट्स का अटैक वगैरह बहुत सारी प्रॉब्लम्स इनके साथ होती हैं। इनमें कौन-कौन सी, अ, टिम्बर को शामिल किया जाता है, लकड़ी को शामिल किया जाता है, इसमें बेल, अमलतास, जामुन, साल, तेंदू, ये वो, अ, प्रजातियां ली गई हैं जो ज़्यादातर मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के आसपास वाले क्षेत्र में पाई जाती हैं, जिनका क्वेश्चन हमारे एग्जाम में हमें देखने को मिल सकता है। तो बेल, अमलतास, जामुन, साल और तेंदू, ये हम ध्यान रखेंगे। इनको ले जाया जाता है सीजनिंग के लिए। अब सीजनिंग से होगा क्या, सीजनिंग पहले देखते हैं होता क्या है सीजनिंग। सीजनिंग होता है किसी भी काष्ठ से जब कोई भी न्यूली सॉन, नया काटा हुआ लकड़ी लाया जाता है तो उसमें पानी की मात्रा बहुत अधिक होती है। अब यहाँ पर बहुत अधिक को अगर परसेंटेज के फॉर्म में देखा जाएगा तो परसेंटेज में बोला जाएगा forty to eighty percent, sorry forty to 200 परसेंट, चालीस से 200 प्रतिशत तक पानी की मात्रा रहती है। अब ये 200 प्रतिशत कैसे? आपने ज़्यादा से ज़्यादा परसेंटेज के फॉर्म में सुना होगा 100 परसेंट, लेकिन यहाँ पर 200 परसेंट हम बोल रहे हैं तो उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न है कि जब वाटर परसेंटेज को निकाला जाता है तो वाटर परसेंटेज को देखा जाता है किसी भी न्यूली सॉन वुड में या कहीं पर भी वुड में वाटर का परसेंटेज देखने के लिए टिम्बर का वेट अलग देखा जाता है और वाटर का वेट अलग देखा जाता है। <coughs> सॉरी, तो उसमें 40 परसेंट से 200 परसेंट हो सकता है। कैसे? अगर हम लकड़ी को काटे, लकड़ी का वेट मान लो 100 केजी है, लकड़ी का वेट है 100 केजी, लेकिन उसे फुली ड्राई किया गया, पूरा सुखाया गया, उससे पानी पूरा हटाया गया, तो हमें पता चला जाके वो वेट कितना बचा, 40 केजी बचा। अब ये 40 किलोग्राम बचा, बाकी क्या था? बाकी पानी था। पानी कितने गुना था? पानी था 60, और किसके रेस्पेक्ट में? टिम्बर कितना, 40 इंटू हंड्रेड करोगे आप, इसे सॉल्व करोगे आप, ये 15, ये कितना परसेंट आ रहा है? 150 परसेंट आ रहा है। अभी ये 150 परसेंट है। अगर इसके वेट से डबल होगा, टिम्बर के वेट से डबल होगा, तो हम बोलेंगे 200 परसेंट उसमें पानी है। आप लोग रेंज याद रखेंगे 40 टू 200 परसेंट वाटर एक नए टिम्बर में, लकड़ी में, न्यूली सॉन वुड में पाया जाता है। इसे हटाने के लिए, इसे क्यों हटाया जाता है? क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारे डिफेक्ट्स आ जाते हैं। हरी लकड़ी से कहीं पर भी जो उपकरण है वो नहीं बनाए जाते हैं, सीजनिंग किया जाता है। क्योंकि जो प्रोडक्ट्स होते हैं, प्रोडक्ट्स की रेंज अगर हम देखें कि किस रेंज में उनमें वाटर परसेंटेज पाया जाता है, तो अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जनरली कितना, तो हम बोलेंगे 8 टू 25 परसेंट तक। ये एटमॉस्फेयर पर कुछ डिपेंड करता है, इसलिए रेंज में चलता है। 8 टू 25 परसेंट अगर मॉइस्चर है वुड में, तो वो अलग-अलग प्रोडक्ट्स के लिए काम में लिया जा सकता है। अब यहाँ तक लाने के लिए, ये तो इसके मिनिमम से भी कम है, तो यहाँ तक लाने के लिए सीजनिंग की प्रोसेस की जाती है, जिसमें जो वाटर कंटेंट रहता है उसको हटाया जाता है। जो वाटर कंटेंट रहता है वुड के जो स्ट्रक्चर है उसमें बीच में वाटर रहता है, जो कि पानी में सॉल्यूबल होता है और सब्सटेंसेस भी उसमें होते हैं। काफ़ी ज़्यादा वेट हो जाता है लकड़ी का। तो जो हटाया जाता है सीजनिंग की प्रोसेस में एक स्टीडी वे में, एक निश्चित दर से, याद रखेंगे इस टर्म को, एक डेफिनेट रेट से सीजनिंग की जाती है, जहां से इसमें से पानी हटाया जाता है। अगर वो रेट अलग-अलग होगा तो डेफिनेटली वो फिर किसमें जाएगा, डिफेक्ट्स लेकर आएगा टिम्बर में, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं।
अब हम चलते हैं आगे, हम देखें कॉजेज क्या होते हैं, सीजनिंग करना क्यों पड़ता है। अभी तो मोटा मोटा पड़ा है कि पानी हमें हटाना है, पानी हटाने से हमें लाभ क्या होगा, क्या क्या चीज़ें मिलेंगी जिस इसकी वजह से हम सीजनिंग करें। अदरवाइज ऐसा ही थोड़ी है कि सिर्फ सीधे ला के अपन सीजनिंग कर देते हैं, बहुत सारे इफेक्ट्स होंगे। क्रैक्स और जो कटाव होगा वो लकड़ी का, श्रिंकेज, सुकुड़ना। अब इस सुकुड़ने को थोड़ा सा डिटेल में हम अभी देखने वाले हैं, आ, देखेंगे अभी थोड़ा सा डिटेल में। टू डिक्रीज वेट, वेट लकड़ी का कम हो जाता है, ट्रांसपोर्टेशन जो होता है वो बहुत इजी हो जाता है। न्यूली सॉन, बिल्कुल ताज़ी काटी हुई लकड़ी मान लो हज़ार किलोग्राम है, लेकिन पता चले उसमें टिम्बर तो आपका 300 किलोग्राम ही है, 400 किलोग्राम है, 500 किलोग्राम है। ये भी पॉसिबल है उसमें कि 500 किलोग्राम टिम्बर के लिए आपको 1000 किलोग्राम के लिए किलोग्राम को ट्रांसपोर्ट करना पड़ रहा है। फ्यूल बढ़ जाता है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स उसमें बढ़ जाती हैं। फिर जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, अगर उसमें वाटर कंटेंट होगा तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो बोला जाता है कि वुड इंसुलेटर होता है, कुछ चालक होता है, लेकिन अगर उसमें पानी होगा तो वो कंडक्टर की तरह बिहेव करेगा। तो इस जो क्वालिटी है उसको वापस लाने के लिए सीजनिंग पानी को हटा हटाने के लिए किया जाता है। Improve weight strength, weight raise to strength, ये वेट जितना मॉइस्चर हटेगा उसका स्ट्रेंथ उतना ज़्यादा बढ़ेगा। तो सीजनिंग और स्ट्रेंथ दोनों आपस में जुड़े हुए टर्म है, याद रखेंगे। एक सीजन्ड, वेल सीजन्ड जो वुड होगा उसमें स्ट्रेंथ बहुत अच्छा होगा। To make durable and anti fungal, अब पानी का कंटेंट अगर रहेगा तो उसमें फंगस वगैरह की संभावना बढ़ जाएगी, उसकी लाइफ, पानी रहेगा तो लाइफ कम हो जाएगी, फंगस की संभावना बढ़ जाएगी। फंगस यूं तो सीधे ह्यूमन बींग्स को आ, बहुत ज़्यादा इफेक्ट, लकड़ी को इफेक्ट नहीं डालेगा, लेकिन ह्यूमन बींग्स में अगर देखेंगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं, जिसमें एलर्जी है, छींक वगैरह आना है और दूसरी बीमारियां, सिरदर्द वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें फंगस की वजह से होने लगती हैं। अब कोविड ड्यूरेशन में हम देख रहे हैं फंगस के कारण जो डेथ्स वगैरह हैं वो भी हो रही हैं। तो फंगस ह्यूमन के लिए बहुत ज़्यादा निगेटिव माना जा सकता है उसकी हेल्थ के लिए। अब बर्नेबल लकड़ी का उपयोग अगर प्राचीन काल से हम देखेंगे तो लकड़ी का मुख्य जो उपयोग था वो जलाने के लिए किया जाता था, भोजन को पकाने के लिए किया जाता था। अभी भी भारत में काफ़ी स्तर पर और ऊर्जा उत्पादन के लिए भी कोयले के साथ में लकड़ी का यूज़ हो रहा है। तो बर्नेबल जो है वो भी लकड़ी कब मिलेगा? सीजनिंग के बाद या ड्राई होने के बाद। अब जो लकड़ी जो काट कर आप लेकर आए हो जिसमें पानी का कंटेंट है, अगर आप उस पर पेंट करोगे, कुछ भी लगाओगे, वो जल्दी से उस पर चिपकेगा नहीं, बाहर आ जाएगा। तो वो दिक्कत रहेगी कि लकड़ी को लॉन्गर बना, उसकी लाइफ को बढ़ाने के लिए उस पर जो पेंट वगैरह किए जाते हैं वो नहीं हो पाएगा। फिर उसके बाद इंसेक्ट्स वगैरह का अटैक, ये टर्माइट, दीमक, दीमक उसमें जल्दी लगेगा, खोखला हो जाएगा, तमाम तरीके के इंसेक्ट्स उसमें लग जाएंगे जहां पानी होगा, और गमीनेस कम आ जाएगी, वही पेंट से हम जोड़ सकते हैं, गमीनेस कम होगी। और <coughs> सॉरी, रिड्यूस मॉइस्चर, जो मॉइस्चर होगा वो उसमें कम करना होगा, ये सीजनिंग का कारण है। अब हम देखते हैं वुड की कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं जो बताएंगी कि सीजनिंग उससे किस तरह से जुड़ा है। सबसे पहला अगर देखा जाएगा तो पानी में परसेंटेज देखा जाएगा 200%। फिर उसके बाद हम ध्यान रखेंगे इक्विलिब्रियम, साम्य का। इक्विलिब्रियम क्या होगा? लकड़ी में भी इक्विलिब्रियम पाया जाता है, आपके सिलेबस में इक्विलिब्रियम केमिस्ट्री में, लेकिन यहाँ पर भी इक्विलिब्रियम होगा। इक्विलिब्रियम का यहाँ पर मतलब होगा, साम्य का मतलब होगा एक स्टीडी नेचर में लकड़ी के अंदर कितना मॉइस्चर रह सकता है। अगर हम एक स्टैंडर्ड की बात करें जो माना जाता है, वो माना जाता है 20 डिग्री सेल्सियस पर किसी भी वुड में 30% वाटर कंटेंट होता है। अगर ऐसा हमने ड्राई काफ़ी ज़्यादा कर लिया उसे और हमने ड्राई करके उसे नेचर में छोड़ दिया वापस, तो उसकी प्रॉपर्टी होगी नेचर की ह्यूमिडिटी के अकॉर्डिंग, उसकी ह्यूमिडिटी के अकॉर्डिंग वो वाटर कंटेंट को एब्जॉर्ब कर लेगा। और वो क्या होगा, कुछ एक सप्ताह में, 3 सप्ताह, 4 सप्ताह, 5 सप्ताह, कुछ एक सप्ताह में वो इक्विलिब्रियम की स्टेट में पहुंच जाएगा। ऐसी स्टेट में जहां पर उसमें वुड कंटेंट एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग हो जाएगा। अब जब हम लकड़ी से, लकड़ी को बहुत ज़्यादा ड्राई करने की कोशिश करते हैं, लकड़ी को जब हम ड्राई करते हैं तो पूरा ड्राई अगर हमने कर दिया तो उसमें श्रिंक होने की, सिकुड़ने की प्रॉपर्टी पाई जाएगी, जो कि हार्ट वुड में अलग होगी और जो बाहर वाला कास्ट है, सरफेस जो होगा उस वुड में अलग होगी। अगर हार्ट वुड को देखा जाएगा तो हार्ट वुड में बहुत लो रेट रहता है उसका, लेकिन जब सीजनिंग किया जाता है तो ड्राई होने के बाद अगर फुली ड्राई में देखा जाएगा तो जो श्रिंकेज है, दो तरह का श्रिंकेज मिलता है। ये है, अगर इसको देखा जाएगा वुड में जो बीच वाला पार्ट होता है उसे हार्ट वुड बोला जाता है, ये आउटर पार्ट होगा। तो एक तो रेडियल श्रिंक होता है, ये जो है हिस्सा ये सिकुड़ता है, दूसरा ये जो लंबाई है इसकी ये सिकुड़ती है। अगर टेंजेंशियल लंबाई के हिसाब से देखा जाएगा, टेंजेंशियल देखा जाएगा तो जो श्रिंकेज है वो 8% के करीब होता है। और रेडियल अगर देखा जाएगा, रेडियल आप देखोगे त्रिज्यीय रूप में देखोगे तो 4% के करीब सिकुड़ना इसमें पाया जाता है।
अब यहाँ पर लकड़ी को इक्विलिब्रियम अगर हम देख रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए हाइग्रोस्कोपिक। हाइग्रोस्कोपिक हाइग्रोस्कोपिक का मतलब होता है वुड एक हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल होता है जो कहीं भी छोड़ दिए जाने पर नमी को एब्जॉर्ब करने लगता है, उस मटेरियल को बोला जाता है हाइग्रोस्कोपिक। तो 20 डिग्री सेल्सियस पर 30 परसेंट पर पहुंच जाता है और ड्राई अगर करेंगे तो ये कहानी रहेगी। फिर अगर देखें लकड़ी में अगर पानी है और पानी नहीं है, दोनों कंडीशन, क्योंकि सीजनिंग से पहले पानी था और सीजनिंग के बाद पानी नहीं होगा। जब सीजनिंग से पहले पानी था तो लकड़ी कुछ फूली हुई रहेगी, लेकिन जब सीजनिंग हो जाएगी पानी उससे निकल जाएगा, उसमें श्रिंकेज होगा, हमने ये देखा, उसमें सुकुड़ाव होगा। अब श्रिंकेज से पहले और श्रिंकेज के बाद अगर डेंसिटी की बात की जाएगी तो डेंसिटी दोनों कंडीशन में, डेंसिटी दोनों कंडीशन में हाई रहती है। एक कंडीशन में जब पानी उसके अंदर है तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स उसमें ज़्यादा है, लेकिन जैसे ही पानी उसमें से हट जाता है लकड़ी श्रिंक करती है, सिकुड़ती है, तो लकड़ी के पार्टिकल्स पास आ जाते हैं। तो दोनों कंडीशन में डेंसिटी हाई रहती है। अगर डेंसिटी का क्वेश्चन आएगा पहले और बाद में दोनों कंडीशन में डेंसिटी हाई रहेगा। अब आगे चलेंगे हम, ये प्रॉपर्टीज हमने देखा, सीजनिंग के रीजंस हमने देखे और कुछ फैक्ट्स होंगे वो डिस्कस किए जाएंगे साथ में। अब चलते हैं जो सीजनिंग का प्रोसेस है वो किस तरह से किया जाता है। टाइप ऑफ सीजनिंग पर हम चलते हैं। अब टाइप ऑफ सीजनिंग में लकड़ी के जो संशोषण के तरीके हैं वो कुछ तरीके अभी डेवलप किए गए हैं और कुछ नेचर के पास पहले से अवेलेबल थी। तो हम देखते हैं जो नेचुरल तरीके से है, जो अभी भी दूर दराज जगहों पर अभी उपयोग किया जाता है या जंगल में बहुत अंदर तक अभी उपयोग किया जाता है, वो क्या तरीका है। उसमें सबसे पहले है जल संशोषण, वाटर सीजनिंग। वाटर सीजनिंग में जो न्यूली सॉन वुड होता है, ताज़ा कटी हुई लकड़ी होती है, उन लट्ठों को, लकड़ी के लॉक्स को ले जाकर पानी में डाल दिया जाता है। अब वो पानी ठहरा हुआ भी हो सकता है और चलता हुआ बहता हुआ पानी भी हो सकता है। ठहरा हुआ पानी मतलब तालाब वगैरह जो बावड़ी वगैरह रहती हैं उनमें डाल दिया जाता है। लेकिन अगर बहता हुए पानी में डाला जा रहा है, इस तरह से बाहर लेयर बनाकर बांधकर इन लकड़ियों को इसके एक तरफ लकड़ियां डाल दी जाती हैं और वो कुछ सप्ताह तक डली रहती हैं। उसके बाद इनको बाहर निकालकर फिर से सुखा लिया जाता है। अब इसको सीजनिंग क्यों बोला जा रहा है, जबकि क्या बोला जा रहा है, वाटर कंटेंट को कम करना। अब इसमें लकड़ी में कुछ ऐसे सब्सटेंसेस रहते हैं जो पानी के साथ बाहर आ जाते हैं, सुखाने पर उसका वेट कम हो जाता है, तो इसे भी सीजनिंग में शामिल किया गया है।
अब अगर पानी बह रहा है, ध्यान रखेंगे, अगर पानी बह रहा है तो जो मोटा वाला एंड होता है, जो मोटा वाला एंड होगा वो पानी जो फ्लो है उसके अपोजिट रखा जाएगा, पतला वाला जो एंड होगा वो अपोजिट पीछे रखा जाएगा, सामने रखा जाएगा मोटा वाला और यहाँ से रखा जाएगा आ, मोटा वाला और पीछे पतला वाला एंड रखा जाएगा। अब देखते हैं कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज। तीन चार सप्ताह के बाद इसको निकाल के फिर से रख लिया जाता है। अब आप समझ सकते हैं इसमें कितना भी बड़ा लकड़ी होगा, कितना भी क्वांटिटी में होगा, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हमें नहीं जाएगा। एडवांटेज की अगर हम बात करें तो कॉस्ट उसमें नहीं लगना है, आप जाके लकड़ी डाल दोगे, कुछ दिन के बाद आप उठा लाओगे, सुखा लोगे, काम आपका हो जाएगा। तो ये कॉस्ट इफेक्टिव मेथड होता है। और इसमें जो आउटपुट क्वालिटी है नेचर के हिसाब से वो ठीक ठाक मिल जाती है। तो आउटपुट क्वालिटी की हम बोलेंगे कुछ ठीक मिल जाती है। अब लकड़ी का साइज़ कुछ भी होगा, साइज़ कुछ भी होगा, नदी में डालने में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमें ना तो ट्रैवल करना है, कन्विंस वगैरह का कोई इशू नहीं आता, सीधे डाल देना है। तो बिगर साइज़ क्वांटिटी सभी के लिए ये सही मेथड हो जाता है। फिर उसके बाद किसी कोई भी मजदूर वगैरह और कैसे भी जो बहुत ज़्यादा नहीं जानते हैं सीजनिंग के बारे में, वो भी लकड़ी को काट के नदी में डाल के कुछ सप्ताह बाद ला के सुखा के यूज़ कर सकते हैं, भले वो बहुत ज़्यादा सीजनिंग नहीं जानते हैं। तो यहाँ पर किसी भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं होती, कोई पैरामीटर नहीं होते, इतने मीटर का काटना है, इतना वो करना है, इतना ऐसा करना है, कुछ भी नहीं होता है। ईजी हैंडलिंग होता है, कोई भी हैंडल कर सकता है, बहुत मेजरमेंट्स नहीं लिए जाते। डिसएडवांटेज क्या होता है? डिसएडवांटेज में सबसे पहला देखा जाए हाई स्पेस रिक्वायर्ड। अब हाई स्पेस नदी की बात यहाँ पर नहीं की जा रही है, यहाँ से जब निकाल के सुखाओगे उसके लिए हाई स्पेस की आपको ज़रूरत पड़ेगी। वो आपको बैंक नदी के किनारे पर मिलता है या कहीं और आप डिपो वगैरह बना के रखें कैसे भी, लेकिन वो हाई स्पेस रिक्वायर्ड होगा। फिर उसके बाद टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, क्योंकि तीन से चार सप्ताह आपको यहाँ देने पड़ रहे हैं और फिर इससे ज़्यादा समय बाहर सूखने में और लग जाएगा, तो टाइम कंज्यूमिंग मेथड होता है। फिर उसके बाद कंट्रोल की अगर बात करें तो कोई भी कंट्रोल यहाँ पर ह्यूमन बींग्स का नहीं होता, हमारा नहीं होता, हम मजबूर होते हैं, बस छोड़ देते हैं उसको। पता चला बरसात का मौसम है या ठंड का मौसम है तो हम बैठ के बस देख ही रहे हैं। हम सोच रहे थे दो सप्ताह में वो सूखने वाली है, पानी से निकालने के बाद पता चल रहा है वो पाँच सप्ताह छः सप्ताह के करीब पहुंच रहा है। तो यहाँ पर अपना कोई भी कंट्रोल नहीं होता है, टोटली किस पर डिपेंड करता है, एटमॉस्फेयर पर डिपेंड करता है। फिर chance of cracking, chance of cracking बढ़ जाता है क्योंकि इसके जो बोथ एंड्स होते हैं, लकड़ी के दोनों किनारे जो होते हैं वो खुले रहते हैं, और लकड़ी के किनारे खुले होंगे तो वहाँ से जो ड्राइनेस की प्रोसेस है, सूखने की जो प्रोसेस है वो बहुत तेज़ी से होगी। और जहां पर ऑड, याद रखेंगे ऑड सीजनिंग होगा, कहीं कम कहीं ज़्यादा, और ज़्यादा अगर होगा तो वो क्रैकिंग वगैरह की प्रॉब्लम वहाँ पर आ जाएगी। इसके लिए किया जाता है कि दोनों जो एंड्स होते हैं, दोनों जो किनारे होते हैं, उन पर पेंट कर दिया जाता है, तो सीजनिंग वहाँ से ऑड ना बन के पूरे पर इवन होती है कुछ हद तक। फिर आगे देखें, क्वालिटी की हम बात करें, क्वालिटी में मेजरमेंट नहीं होता कुछ भी, तो कहीं पर कम देखने को मिलता है, कहीं ज़्यादा देखने को मिलता है। तो क्वालिटी के बारे में अपन बहुत ज़्यादा इसमें नहीं कह सकते क्योंकि मेजरमेंट्स का अपन ने ध्यान नहीं रखा है। तो ये होता है जल संशोषण, वाटर सीजनिंग। अब आगे बढ़ेंगे, दूसरा मेथड नेचर के, नेचर में अगर छोड़ना हो तो दूसरा तरीका हो जाएगा हवा में छोड़ दें, क्योंकि एयर भी क्या करेगा, उसके मॉइस्चर को निकालेगा किसी भी चीज़ को। जैसे हम अपने कपड़े सुखाते हैं, कपड़े हम डाल देते हैं, कुछ समय के बाद सूख जाते हैं, हम ले आते हैं, उसका पानी भी क्या होता है, निकल जाता है। तो वैसे ही अगर हम लकड़ी को एयर में कुछ समय के लिए छोड़ दें तो उसका भी नेचुरली पानी निकल जाता है और उसी को बोला जाता है एयर सीजनिंग। इसमें भी लगभग तीन चार सप्ताह का समय लगता है। अब इसके अलग-अलग टाइप बना दिए गए हैं, हॉरिजॉन्टल बना, स्टैक बना दिया गया है और इंग्लिश का वी उल्टा करके बना दिया गया है, इस तरीके से बना दिया जाता है। फिर स्लीपर नौ एक का चट्टा बना लिया जाता है। इनको देखें हॉरिजॉन्टल, अगर हॉरिजॉन्टली बिछा दिया जाए, स्टैक बना दिया जाए तो क्षैतिज चट्टाबंदी उसको बोला जाता है। इस तरह से बना लिया जाए, हॉरिजॉन्टल बना दिया जाए क्रॉसिंग पाइल करके। फिर उसके बाद अंग्रेजी के वी के उल्टे आकार में चट्टा अगर बना दिया जाए, वो यहाँ पर अभी दिख नहीं रहा है कोई भी उल्टा वी का, अपन बनाने की कोशिश करते हैं उसको कुछ इस तरीके से। एक लकड़ी लेकर उसके दोनों तरफ लगा दिए जाते हैं। लकड़ी लिया, इस तरह से लकड़ी उसके आसपास रख दी जाती है और सूखने दिया जाता है। ये बहुत अच्छा मेथड माना जाता है। वी जो, आ, उल्टे वी वाला जो मेथड है ये अच्छा माना जाता है। इसमें एयर बहुत अच्छे से पास हो जाती है, कहीं पर भी ऑड नहीं होता, एक समान इसमें सीजनिंग चलता है। अब लास्ट देखें स्लीपरों की नौ एक की चट्टाबंदी। नौ एक की चट्टाबंदी का मतलब होता है इस तरह से नौ लकड़ी लगाई जाती है, फिर उसके बाद एक लकड़ी फिर डाल दी जाती है, फिर नौ इस तरह से रखी जाती हैं, फिर एक इस तरह से रखी जाएगी, फिर नौ इस तरह से रखी जाएंगी और यहाँ पर भी एक लॉ, एक लट्ठा डाल दिया जाएगा, लॉक डाल दिया जाएगा जो इनको सेपरेट करेगा। मतलब इसमें, इसमें एयर के पास होने की कंडीशन बनी रहेगी, जिसकी वजह से इसमें सीजनिंग की प्रोसेस लगातार चलती रहेगी। तो ये होता है आपका एयर सीजनिंग। अब एयर सीजनिंग के अगर, अ, मेरिट्स और डीमेरिट्स के बारे में बात करेंगे तो फिर से एयर सीजनिंग के मेरिट्स और डीमेरिट्स देखेंगे। टाइम कंज्यूमिंग हो रहा है, फिर उसके बाद डिपेंड करेगा नेचर पर, फिर डिपेंड करेगा कि जो लॉग्स हैं वो कैसे हैं, लकड़ी का साइज़ क्या है, लकड़ी की क्वांटिटी क्या है। तो इसमें बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस भी हो जाते हैं। अब ये जब हम कंडक्ट करवाते हैं तो इसके लिए फिर हमें क्या करना पड़ेगा, बहुत बड़ा टीन सेड वगैरह ये सब बनाना पड़ेगा, क्योंकि पानी कभी भी आ सकता है। हम सीजनिंग का प्रोसेस कर रहे हैं, पता चला है वाटरिंग का प्रोसेस फिर से हो गया, मॉइस्चरिंग का प्रोसेस फिर से हो गया है, तो बंद करने की व्यवस्था करनी पड़ती है। ये इसके डिसएडवांटेज वगैरह हो जाते हैं थोड़े बहुत। बाकी इनको यूज़ किया जाता है, अच्छे स्तर पर किया जाता है, क्योंकि वाटर सीजनिंग अब उतना पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा नदियाँ नहीं है, तालाब बहुत ज़्यादा नहीं है। अब चलेंगे हम उबाल कर सीजनिंग, सीजनिंग बाय बॉइलिंग। लकड़ी पर केमिकल लगाकर या केमिकल में उबालते हैं लकड़ी को, कुछ समय तक उबाला जाता है तो उसके अंदर जो मॉइस्चर कंटेंट होता है उसमें गर्मी हो जाती है और जैसे ही वो बाहर आता है, जैसे ही वो बाहर आता है उसमें से मॉइस्चर कम होना स्टार्ट हो जाता है। इसको लकड़ी को तीन चार घंटे के करीब तक उसमें पानी में उबाला जाता है। पानी में उबालने के बाद उसको बाहर सुखाया जाता है। अब ये इफ़ेक्टिव तो लग रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे हमने घर पे खाना बनाया और बाहर सूखने के लिए उस तरह की प्रोसेस जैसा लग रहा है, लेकिन ये बहुत मुश्किल हो जाता है तीन चार घंटे बॉईल करना। पहली बात तो ये जो बॉईल करने की प्रोसेस है इसमें लॉग्स आप कितने बड़े लोगे, सबसे पहला डिमेरिट तो पढ़ना हम स्टार्ट कर रहे हैं वही हमें डिमेरिट दिख रहा है। लॉग जो लट्ठे होंगे वो कितने बड़े बड़े लेंगे, तो तीन चार घंटे में उबाल कर इनको फिर से क्या करते हैं, ठंडा और सूखने दिया जाता है और सूखने में इसका जो मॉइस्चर होता है वो निकल जाता है। अब ये वही कठिनाई और परेशानियां इसमें बताई गई हैं। लाभ इसमें क्या होगा, इसमें कम समय लगता है, तीन चार घंटे बॉईल किया उसके बाद लकड़ी गर्म होती है, जो ठंडे होने की प्रोसेस होती है वो होती है मॉइस्चर का हटना। टाइम तो इसमें कम लगेगा, ताकत और लोच, ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथनेस इसमें आ जाती है, ठीक है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता, रेयरेस्ट यूज़ होने वाला मेथड है सीजनिंग बाय बॉइलिंग, क्योंकि इसमें जो साइज़ है वो बहुत मैटर करता है कि हम कितने साइज़ के लॉग्स को बॉईल कर सकते हैं। लकड़ी की थोड़ी मात्रा के लिए मूल रूप से उपयोगी होता है। अब जो छोटे-मोटे वर्क लेबोरेटरीज वगैरह के लिए या जो हैंडवर्क्स हैं उनके लिए अगर हम लकड़ी का काम कर रहे हैं तो वहाँ पर उबाल कर हम सीजनिंग कर सकते हैं और वहाँ पर अच्छा भी होगा। आ, सुविधाजनक नहीं है, लागत अधिक होता है। लागत अधिक इसलिए हो जाता है क्योंकि बॉईल करना इतनी सारी क्वांटिटी में, ऐसा तो नहीं है लकड़ी दो चार हम बॉईल करेंगे, तो ये सीजनिंग बाय बॉइलिंग हो जाएगा। अब हम चलते हैं रासायनिक सीजनिंग पर। रासायनिक सीजनिंग नाम से पता चल रहा है कुछ केमिकल का यूज़ किया जाएगा। अब केमिकल वो होंगे साल्ट्स, और उन साल्ट्स में सल्फेट वगैरह मेनली जनरली लिया जाता है, यूरिया लिया जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड लिया जाता है, sodium chloride, ferrous ferrous sulphate, sodium sulphate, aluminium sulphate वगैरह, ये एलिमेंट्स हैं। ये एलिमेंट्स लेकर लकड़ी पर लगा दिए जाते हैं और जैसे ही लकड़ी पर ये एलिमेंट्स लगाए जाते हैं, लकड़ी का जो मॉइस्चर होता है वो बाहर आना स्टार्ट कर देता है। ठीक वैसे ही जैसे हम खुले में अपने घर पर भी खुले में अगर हम नमक को रख देते हैं तो उसके आसपास मॉइस्चर आ जाता है। वही कहानी यहाँ पर होती है, लकड़ी के अंदर का मॉइस्चर ये बाहर निकाल लेता है और सीजनिंग की प्रोसेस एग्जीक्यूट हो जाती है। इसका लाभ क्या होगा, ये लकड़ी की ताकत को बढ़ाता है। चूँकि इसमें कहीं पर भी लकड़ी को बहुत ज़्यादा हैंडल नहीं किया गया तो ये उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाएगा। इसका लॉस क्या होगा, रासायनिक अभिकर्मक कभी-कभी ताकत को क्या करेंगे, स्ट्रेंथ को उसको कम कर देते हैं कभी-कभी। इसका उपयोग करते समय ग्लूइंग और परिष्करण संक्षारण में समस्या हो जाती है। संक्षारण मतलब लकड़ी के गलने वगैरह की प्रोसेस हो जाती है, कहीं पर कुछ बैठ जाता है। जैसे पानी भी, पानी लकड़ी को क्या करता है, गलाने का काम करता है। पानी बहुत ज़्यादा लकड़ी पर कहीं पर पड़ा रहेगा तो वो उसे गलाने का काम करेगा। वही कहानी यहाँ पर है कि कभी-कभी ये भी देखने को मिलता है कि अगर हमने केमिकल लगाया है फिर उस पर पेंट वगैरह की जो प्रॉब्लम है वो आने लगती है, उस पर पेंट नहीं होता है, बार्निश वगैरह जो किया जाता है वो नहीं होता है। कभी-कभी उसको परिष्करण किया जाता है, मतलब सफाई की जाती है, चमक लेकर आने की कोशिश की जाती है, उसमें भी प्रॉब्लम जाती है। ये इसके डिसएडवांटेज हैं केमिकल के, और ये भी बहुत कम ही यूज़ होने वाला मेथड है। अब हम चलते हैं आगे, भट्टा सीजनिंग, किन सीजनिंग, जो आर्टिफिशियल सीजनिंग है जो ह्यूमन बींग्स के द्वारा की जाती है, उसमें हमने सबसे पहले क्या देखा, हमने बॉईल करके करके देखा, फिर उसके बाद हमने केमिकल लगा के देखा। अब इफेक्टिव में आ जाता है किन सीजनिंग, जो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, और ये यूज़ पर भी डिपेंड करता है कि हम इसे किस तरह, वो जो वुड है, सीजन्ड वुड है, उसको किस तरह से यूज़ कर रहे हैं। हम इसके मेथड में बात करते हैं। इसमें एक कमरा या हॉल बनाया जाता है डेफिनेट साइज़ का, उसमें बहुत पाइपिंग वगैरह की जाती है, ये पाइपिंग की जाती है। फिर एक ट्रॉली की ज़रूरत होती है, जो जिस ट्रॉली की हाइट लगभग 200 से 300 mm होती है, मिलीमीटर होती है, 30-40 सेंटीमीटर के करीब ज़मीन से ऊपर लिया जाता है। ये ट्रॉली अंदर डाला जाता है। इसमें भी लॉक्स इस तरह से लगाए जाते हैं कि उनमें एयर गैप बीच में बचा रहे, पूरा सटा हुआ ना रहे। फिर ये जो पाइप्स लगाए जा रहे हैं, पूरे हॉल में पाइप लगे रहेंगे और साथ में लगे रहेंगे फैन, जो एग्जॉस्ट फैन का काम करेंगे, वेंट का काम करेंगे। अब ये जो स्टेक्स हैं, इन स्टेक्स के ऊपर से स्टीम आएगा, जो गर्म हवा है वो आएगी। गर्म हवा आके इन स्टीम्स को टच करेगी, इनके बीच में जाएगी, तो जो एयर मॉइस्चर, जो मॉइस्चर होगा वो क्या होगा, टिम्बर से बाहर आना, बाहर की लेयर सूखेगी तो टिम्बर बाहर आना, जो पानी है लकड़ी के अंदर से बाहर आना स्टार्ट होगा। और ये प्रोसेस लगभग तीन से चार सप्ताह लंबी हो जाती है। लेकिन यहाँ पर हमें एक एक एडवांटेज ये मिल जाता है कि एक स्टेडी फॉर्म में एक निश्चित जो एनवायरनमेंट है वो क्रिएट हो जाता है। कहीं पर भी हम ये नहीं बोल सकते कि जो वुड का सीजनिंग है एक जगह अलग, दूसरी जगह अलग, तीसरी जगह अलग, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है। जो एक लकड़ी का एटमॉस्फेयर होता है वही दूसरी लकड़ी का एटमॉस्फेयर होता है। ऐसा नहीं होता है कि जब हम खुले में एयर सीजनिंग में रखते हैं तो पता चला कहीं से विंड चल रहा है, जैसे लू इंडिया में चलता है तो वो एक तरफ से चल रहा है, तो सीजनिंग का जो प्रोसेस है वो एक तरफ वाली वुड्स का हो रहा है, दूसरे तरफ वाली वुड्स का नहीं हो रहा है। और उस तरफ से सूर्य ढल रहा है, मतलब ठंडक उस तरफ से आ रही है, सूर्य एक तरफ से आया, तो वैसा यहाँ पर नहीं होता, सभी इवन उसमें रहता है। हाँ, लेकिन कभी-कभी अगर इसमें ड्राइनेस बढ़ जाती है, अगर ड्राइनेस बढ़ेगी तब भी प्रॉब्लम जाएगी क्रैकिंग की, श्रिंक होगा लकड़ी एकदम से। अगर ड्राइनेस बढ़ जाएगा तो इसमें जेट एयर जो जेट्स हैं वो भी लगाए जाते हैं कि इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर अगर ज़रूरत पड़े तो डाल दिया जाए, एटमॉस्फेयर को मेंटेन रखा जाए। अब इसके बहुत सारे एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं। एडवांटेज में अगर देखा जाएगा तो ये बहुत लॉन्ग प्रोसेस नहीं होता है, एक अच्छा प्रोसेस होता है जिसमें एटमॉस्फेयर को कांस्टेंट उसमें रखा जाता है। फिर अगर एडवांटेज में देखा जाएगा तो बोलेंगे स्पेस, जैसा फर्स्ट हमने देखा था पानी, उसके बाद अगर सुखाएंगे तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। दूसरे में एयर सीजनिंग में देखा उसमें भी बहुत सारा लंबा टीन सेट्स वगैरह बहुत ज़रूरत पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। ये जो स्टेक्स बनाए जाते हैं, नंबर ऑफ़ स्टेक्स बनाकर ढेर बनाकर रखे जा सकते हैं। जो ड्राइंग होगा वो इवन होगा। इसमें जो जोग्राफिकल एरिया है उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आप हिमालय पर कर रहे हैं या साउथ इंडिया में आप कर रहे हैं या यूरोप में कर रहे हैं, अमेरिका में कर रहे हैं, ब्राज़ील में कर रहे हैं, अफ्रीका, कहीं पर भी आप कर रहे हैं, ये जो अंदर का हॉल है इसका एटमॉस्फेयर डिसाइड करेगा कि सीजनिंग कैसा चल रहा है। फिर देखा जाएगा जो क्वालिटी होगा, इवन सीजनिंग हुआ है तो क्वालिटी इसका गुड होगा, जो स्ट्रेंथ होगा वो अच्छा होगा, जो मेजरमेंट्स होंगे वो बहुत अच्छे होंगे। जो इससे लकड़ी जो बाहर आएगी उस पर इंसेक्ट्स वगैरह का जो इफ़ेक्ट होगा वो बहुत कम होगा, ग्लूनेस होगा वो अच्छा होगा। ये इसके एडवांटेज हो जाते हैं। डिसएडवांटेज क्या होगा? डिसएडवांटेज में अगर हम देखें तो सबसे पहला डिसएडवांटेज यही हो जाता है कि इसका जो कॉस्ट है इनिशियल कॉस्ट है, मतलब ये सब बनाने का जो कॉस्ट है वो भी क्या होता है, हाई हो जाता है। पहला हमने क्या देखा, लकड़ी को ले जाके पानी में डाल दिया और सुखा लिया, हो गया सीजनिंग। वहीं हम देखो आपको ये पूरा स्ट्रक्चर तैयार करना है, वो उतना इजी नहीं हो पाता। जो इनिशियल कॉस्ट है, स्टार्ट करने का ही कॉस्ट है, वो बहुत बढ़ जाता है। फिर उसके बाद जो हैंडलिंग कॉस्ट है, क्योंकि आप इसमें क्या यूज़ करने वाले हो, इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करने वाले हो, गैस का यूज़ करने वाले हो, तो वो हैंडलिंग भी इसमें बढ़ जाएगा। केयर करना, क्योंकि इसको बराबर इसको मॉनिटर करना पड़ेगा, वो भी इसमें बढ़ जाएगा। फिर अगर केयर करना है तो ध्यान रखना पड़ेगा कब ह्यूमिडिटी कितना हो रहा है, क्या हो रहा है, उसके लिए स्किल की ज़रूरत होगी। जबकि वाटर सीजनिंग में, एयर सीजनिंग में कोई स्किल नहीं, आप एयर सीजनिंग में बराबर लॉग्स बनाओ, उनको रख दो, सीजनिंग हो जाता है। वाटर सीजनिंग में वो भी नहीं है, आप कैसे भी लॉग्स काटो, लट्ठे काटो, डालो, सुखाओ, सीजनिंग हो गया। लेकिन यहाँ पर हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, स्किल्स की ज़रूरत होती है। तो ये इसके कुछ एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो जाते हैं, लेकिन फिर भी ये बहुत अच्छा मेथड है क्योंकि इससे जो आउटपुट मिला वो अच्छा होता है। तो बेस्ट मेथड की अगर बात की जाएगी तो सीजनिंग के लिए अभी तक जो हमने पढ़ा उन सब में सबसे अच्छा है किन सीजनिंग। अब हम आगे चलेंगे, किन सीजनिंग तो ठीक है, लेकिन इंडिया में ऊर्जा को लेकर देहरादून में एक प्लांट तैयार किया गया, किन सीजनिंग में ही हम इसको देखेंगे। तो किन सीजनिंग में वो जो प्लांट तैयार किया गया वो गर्मी वगैरह जो एटमॉस्फेयर है वो सन रेज का यूज़ करके तैयार किया गया, इसलिए इसका नाम रख दिया सूर्य भट्टा संशोषण, सन किन सीजनिंग। तो इसमें एक चबूतरा है, एक प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म पर ये सेट बना दिया जाता है। ऐसा बनाया जाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सनरेज इसके पास पहुँचे और अंदर गर्म गर्मी जो है वो नेचुरल बनी रहे। जो हम एयर सीजनिंग में करते हैं, वाटर सीजनिंग के बाद सुखाने के लिए करते हैं, वैसा ही कुछ यहाँ तैयार किया जाता है। लेकिन ये जो माहौल हो जाता है ये एक डेफिनेट या बंद कमरे वगैरह में किया जाता है, तो आउटपुट इससे अच्छा मिलता है। ये इंडियन इंडिया में यूज़ किया गया, इसलिए आपको ये बताया गया। ये देहरादून का इमेज है, उत्तराखंड का इमेज है। बढ़ेंगे आगे, बिजली सीजनिंग, इलेक्ट्रिक सीजनिंग। अब इलेक्ट्रिक सीजनिंग, सबसे पहले इलेक्ट्रिसिटी को लेकर हमने वुड के बारे में पढ़ा था कि वुड एक अच्छा आ, कुचालक होता है, इंसुलेटर होता है। लेकिन अगर वुड में वाटर की कुछ भी क्वांटिटी होगी तो वो कैसा हो जाएगा, कंडक्टर की तरह बिहेव करने लगेगा। अगर कंडक्टर की तरह बिहेव कर रहा है तो वो अच्छी बात नहीं होगी वुड के लिए, जो उसकी क्वालिटीज़ हैं। तो हम इसी आ, प्रॉपर्टी का यूज़ करके उसे सीजनिंग सीजन करते हैं। कैसे? दोनों एंड पर, एक एंड पर एनोड बना दिया जाता है, एक पर कैथोड बना दिया जाता है। दोनों एंड पर हम उसे हाई वोल्टेज से कनेक्ट करेंगे और हाई वोल्टेज में भी एसी करंट का यूज़ किया जाएगा, अल्टरनेटिव करंट का।
अल्टरनेटिव करेंट्स में जो फ्लो है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, करंट को बोला जाता है फ्लो ऑफ चार्ज या फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, और वो इलेक्ट्रॉन का फ्लो अल्टरनेटिव करंट में क्या होगा, ऊपर नीचे होगा। और कहीं भी ऊपर नीचे फ्लो होने का मतलब है कि वहाँ पर गर्म होने की प्रॉपर्टी पाई जाएगी। मूवमेंट अगर है तो हीट के फॉर्म में लॉस एनर्जी का होगा ही होगा। कहीं पर भी मूवमेंट है, चाहे फ्रिक्शन में हो, पंखे चलने में हो, कुछ भी चलने में मूवमेंट होगा तो एनर्जी लॉस होगा। तो यहाँ पर मूवमेंट होगा पार्टिकल्स का एयर फ्लो करने के बाद तो गर्म हो जाएगी ये लकड़ी, और गर्म होने के बाद धीरे-धीरे उसका जो पानी है वो वेपोराइज होने लगेगा और एक स्टेट पर आके वो एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करने लगेगा, क्योंकि जब तक कंडक्टर होगा तब तक एयर, तब तक चार्ज फ्लो होगा, और चार्ज फ्लो बंद कब होगा, जब उसमें वाटर कंटेंट नहीं बचेगा। तो ये इलेक्ट्रिसिटी का नई टेक्नोलॉजी है, इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग किया जाता है एयर सॉरी Wood Seasoning में। उम्मीद है कंसेप्ट एकदम से क्लियर होगा, जो टेक्निकल बात इसमें है चार्ज ऑफ फ्लो की। इस विधि का उपयोग करके त्वरित सुखाने की, अब इसमें चार्ज फ्लो हम करेंगे तो जो एग्जीक्यूशन है वो डिपेंड करेगा लकड़ी में कितना मॉइस्चर है, और कुछ ही समय में, कुछ ही आवर्स में ये सीजन सीजनिंग की जो प्रोसेस है वो हो जाती है। लेकिन आप फिर से देखेंगे, समझेंगे कि ठीक है, आपने इतना लॉक्स लिया, आपने लगा दिया, ये आपने सीजनिंग इसमें कर लिया, इलेक्ट्रिकल सीजनिंग। अब इसका जो प्रोसेस होता है वो क्या होगा, इसके प्रोसेस में सबसे पहले टिम्बर का लॉक्स तैयार, टिम्बर लॉग तैयार किए जाते हैं, लकड़ी के लट्ठे तैयार किए जाते हैं। इन लट्ठों में, लट्ठों को इलेक्ट्रोड के फॉर्म में देखा जाता है, एक तरफ पॉजिटिव एक तरफ निगेटिव लगाया जाता है। फिर जो हाई वोल्टेज है वो फ्लो इसमें किया जाता है। फिर हाई वोल्टेज फ्लो करोगे हीट प्रोड्यूस होगा, हीट प्रोड्यूस होगा तो टिम्बर ड्राई होना स्टार्ट करेगा। और फिर उसके बाद जो नेचुरल प्रोसेस है कि अगर टिम्बर गर्म होगा तो उससे पानी बाहर निकल जाएगा, नेचुरल प्रोसेस रहेगी, बाहर रख के कुछ समय सुखा के उसको यूज़ किया जा सकता है। लेकिन इस मेथड के लिमिटेशन, अगर हम एडवांटेज की बात करें तो एडवांटेज में जो सीजनिंग की प्रोसेस है वो इवन हो रही है, मतलब सभी जगह एक समान हो रही है। चार्ज फ्लो होगा, ऐसा तो है नहीं मुझे यहाँ नहीं होना, बेकार लग रहा है, उबड़ खाबड़ सी लकड़ी या कुछ भी है मैं यहाँ फ्लो नहीं होंगी, ऐसा तो है नहीं। तो पूरा जो सीजनिंग का प्रोसेस होगा वो इवन होगा, तो जो लकड़ी मिलने वाला है वो उसकी जो स्ट्रेंथ होगी वो अच्छी होगी, अच्छा सीजनिंग का प्रोसेस होगा, स्ट्रेंथ अच्छी होगी, ड्यूरेबल होगी। तो ये एडवांटेजेस हैं। लेकिन टाइम कम लगेगा, ये भी एडवांटेज अच्छा है। लेकिन इसका जो कॉस्ट है वो बहुत हाई रहता है। तो जहाँ पर हमें हाई क्वालिटी, हाई एफिशिएंसी की ज़रूरत होती है सीजनिंग की, वहाँ पर इन मेथड्स को यूज़ किया जाता है। जहाँ बहुत अच्छे इक्विपमेंट्स वुड को लेकर, टिम्बर को लेकर बनाए जाते हैं, वहाँ पर इसका यूज़ किया जाता है। जनरली बहुत कम हो जाता है इसका यूज़।
अब देखें सीजनिंग द्वारा कुछ गुणों में सुधार होता है। क्या किसके लिए हमने सीजनिंग किया था? तो सीजनिंग किसके लिए किया था? लकड़ी का जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ जाए, ताकत बढ़ जाए, जो कठोरता है लकड़ी में, सॉलिडरिटी है वो लकड़ी में आ जाए। अब कठोरता स्ट्रेंथ की बात हमने की, चाहे आप डेंसिटी की बात की थी हमने, उसे स्ट्रेंथ के साथ हम देखें, जैसे ही लकड़ी ड्राई होगा, ड्राई और स्ट्रेंथ दोनों एक दूसरे के प्रोपोर्शनल हैं, आप याद रखेंगे। लकड़ी का सूखना या सीजन होना सीधे सीधे किसको बताएगा? उसकी ताकत को बढ़ने पर बताएगा, उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ने पर बताएगा। स्टेबल होगा, लकड़ी में बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होंगे, फूलने जैसी प्रोसेस नहीं होगी, इंसेक्ट की प्रोसेस नहीं होगी, ये सारी चीज़ें उसमें नहीं रहेंगी। वेट वेट वैसा रहेगा जैसा होना चाहिए, मतलब ड्यूरेबल भी ये रहेगा, ट्रांसपोर्टेबल भी रहेगा, कन्विंस जो होगा वो इजी होगा, चित्रकारी वगैरह के लिए यूज़ यूज़ करने के लिए आराम से अवेलेबल होगा, क्योंकि इसकी जो ग्लोइंग जो प्रॉपर्टी है उसमें सुधार हो जाता है, तो हम चित्रकारी वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। जो नेचुरल चमक होती है वो लकड़ी पर दिखाई देने लगती है। जो कीट वगैरह हैं, इंसेक्ट्स वगैरह हैं, उनसे ये बच जाती है। बहुत सारी लकड़ियाँ ऐसी होती हैं, इससे पहले हमने लेक्चर में देखा था, डाइज में भी देखा था कि वहाँ पर जो प्लांट्स वगैरह रहते हैं उनमें वुड में भी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि वो इंसेक्ट्स वगैरह को अपने पास नहीं आने देती, लेकिन मॉइस्चर रहने से वो पहुंच जाते हैं। मॉइस्चर हटेगा तो एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल लकड़ी अपने आप हो जाएगी। ज़्यादातर लकड़ियाँ विद्युत प्रतिरोधी हो जाती हैं। विद्युत प्रतिरोधी का मतलब है इंसुलेटर बन जाती हैं अच्छी, और आ, इसे हटा देंगे, कहीं भी कोई भी यूज़ नहीं है। ये जनरल प्रॉपर्टीज़ हैं जो सीजनिंग के बाद देखने को मिलती हैं। अब हम आगे देखें, लकड़ी की सीजनिंग के दौरान कुछ सावधानियां हमें रखनी चाहिए। सावधानियों में डेफिनेशन में हमने सबसे पहले देखा था, सीजनिंग तब सही तरीके से एग्जीक्यूट होगा जब वो सीजनिंग का जो रेट होगा, जो ड्राइनेस का रेट होगा, वो इवन होगा सभी जगह पर। इवन एक लॉग में भी, अगर इसे हम लॉग माने, लट्ठा माने, इस लट्ठे में भी जो सीजनिंग का प्रोसेस है, एग्जीक्यूशन है, वो अगर एक ही रेट पर हर जगह होगा तब हम बोलेंगे ये सीजनिंग सीजन सही हुआ है। सीजनिंग के दौरान स्थितियों को बनाए रखने वाले वातावरण की तहत सतह तहत नमी को हटा दिया जाना चाहिए। मतलब उसका जो एटमॉस्फेयर है वो ऐसा रखा जाना चाहिए कि उसकी नमी को हटा दिया जाए स्टेडी वे में। नमी के सभी लॉक में लगभग समान दर पर निकाला जाना चाहिए। जो मॉइस्चर है वो इक्वल एक डेफिनेट रेट से निकाला जाना चाहिए। अब यहाँ पर जो वातावरण की बात की गई, वातावरण की बात इसलिए की गई है और इस पर भी हम बात कर चुके हैं पहले कि जो वुड होता है उसकी प्रॉपर्टी होती है अपने इक्विलिब्रियम पर पहुँचने में। तो वातावरण उसका ऐसा रखा जाता है कि उसका जो इक्विलिब्रियम भी आए वो भी ड्राई होने के बाद आए, सीजनिंग होने पर ही आए। लगभग 30 परसेंट चालीस परसेंट पर वो अपने आप नॉर्मल एटमॉस्फेयर में वो पहुँचे।
अब बढ़ेंगे आगे, इसमें डिफेक्ट्स भी आ जाते हैं। अगर टिम्बरिंग सीजनिंग कुछ गलत तरीके से हो जाती है तो डिफेक्ट देखने को मिलते हैं लकड़ी में कि कहीं पर बहुत तेज़ी से सीजनिंग हो रहा है। अगर सीजनिंग तेज़ी से होगा तो एकदम से क्या होगा, उसमें श्रिंकेज पाया जाएगा, सिकुड़न पाई जाएगी। अब वो किस तरह से हम देख चुके हैं, दो तरह से सिकुड़न पाई जाती है, एक तो रेडियल होती है, एक टेंजेंशियल होती है। अब इन दोनों के अलग अलग इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। जैसे सबसे पहले बाव देखें, ये धनुष की तरह पूरी लकड़ी हमने इस तरह से मुड़ जाएगी, लकड़ी इस तरह से मुड़ जाएगी, ऐसा शेप बना लेगी, बाव धनुष जैसा शेप बना लेगी, तो इसको बोला जाता है बॉ डिफेक्ट। लकड़ी की लंबाई की दिशा में टेंजेंशियल जब टिल्ट हो जाती है तो वहाँ पर बोला जाता है धनुष दोष उसमें है। फिर कप, जब लकड़ी इस तरह से है और वो कुछ इस तरह से बन जाए, ऐसा सिकुड़ जाए, ये लंबाई है लकड़ी की, वो इस तरह से सिकुड़ जाएगी तो उसे बोला जाएगा कप डिफेक्ट। फिर उसके बाद चेक और स्प्लिट। चेक और स्प्लिट दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए मान सकते हैं, बहुत करीब करीब होते हैं। जो मेजर डिफरेंस है वो होता है एंड्स का। जो चेक होगा, चेक एक एंड से स्टार्ट होगा, वो दूसरे एंड पर कहीं ख़त्म नहीं होता, जबकि स्प्लिट एक एंड से स्टार्ट होगा और दूसरे एंड पर वो पहुंच जाता है। जैसे यहाँ आपको लग रहा होगा ये यहाँ रुक गया और ये भी यहाँ रुक गया, तो डिफरेंस क्या है चेक और स्प्लिट में। चेक आप देखोगे यहाँ से स्टार्ट हुआ लेकिन इस एंड तक ये चेक नहीं पहुंचा, यहाँ पर भी नहीं पहुंचा, लेकिन ये देखो स्प्लिट में ऊपर से नीचे तक का कट आ जाता है। तो ये इन दोनों का डिफरेंस होता है। एक आता है नेक्स्ट होगा फिर हनी कॉम्बिंग। हनी कॉम्बिंग जो रेडियल श्रिंकेज है, क्योंकि श्रिंकेज तो दोनों जगह पर हो रहा है, तो जो रेडियल श्रिंकेज है वहां पर हनी कॉम्बिंग या कटान जो आ जाती है, ये जो कट्स आ जाते हैं इनको बोला जाता है हनी कॉम्बिंग। ये जो कट्स आ जाते हैं रेडियस के हिसाब से, तो ये रेडियल श्रिंकेज की वजह से ऐसा होता है। तो ये थे इसके कुछ डिफेक्ट्स। तो Wood Seasoning में फ़िलहाल इतना ही, और इससे कुछ रिलेटेड फैक्ट्स होंगे वो आपको आपके नोट्स में अवेलेबल हो जाएंगे। फ़िलहाल के लिए इतना, thank you.